हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो आइए आज हम लोग अपने narration का सेकंड पार्ट शुरू करते हैं। सेकंड पार्ट शुरू करने के पहले हम आपको बताते चलें कि इसके पहले narration के फर्स्ट पार्ट में हम लोगों ने narration को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करना सीखा था और इसमें हम लोगों ने सीखा था कि इसके लिए हम लोगों को किन-किन चीज़ों को जानना पहले से ज़रूरी है। ठीक है, उसके बाद हमने आपको पर्सन को चेंज करना सिखाया। उसके बाद फिर हमने आपको बताया कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट या पास्ट में हो तो रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेंज नहीं करता है। ठीक है, फिर उसके बाद हमने आपको बताया कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट गिवन हो तो क्या करते हैं, और यदि रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट गिवन नहीं हो तो उसका हम लोग डायरेक्ट से इनडायरेक्ट किस तरीके से चेंज करते हैं। ठीक है, और इसके ढेर सारे एग्जाम्पल भी हम लोगों ने पिछले क्लास में देखे थे, सॉल्व किए थे, बनाना इसको हम लोगों ने सीखा था। तो आज के क्लास को इसके आगे हम लोग कंटिन्यू करेंगे। इसके पहले हम आपको बताते चले कि यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि हमारे वीडियोज़ के सारे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। ठीक है, हम लोग मंडे टू फ्राइडे में आपको जो कुछ भी पढ़ाते हैं, किसी भी सब्जेक्ट में जो कुछ भी आपको जहां तक भी पढ़ाया गया होता है उसका पीडीएफ तो आपको प्रोवाइड करते ही हैं, और साथ ही साथ हम लोग इसका प्रैक्टिस सीट भी आपको अवेलेबल करवाते हैं, जो अवेलेबल है हमारे वेबसाइट पे और ऐप पे, दोनों जगहों पे ये अवेलेबल है। ठीक है, तो आप इनका यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आपको हमारे वेबसाइट या ऐप दोनों में जहां अच्छा लगे वहां जाइए और आप अपने मोबाइल नंबर को पुट करके मोबाइल नंबर वेरीफाई करवाइए और फ्री ऑफ कॉस्ट खुद को रजिस्टर करें। आप में से बहुत सारे बच्चों का डाउट होता है कि सर वोकैब के लिए इंग्लिश में क्या करें, तो वोकैब का क्विज आपके टेलीग्राम चैनल पर चल रहा है। हम लोग का जो टेलीग्राम टेलीग्राम चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। ठीक है, वेबसाइट और ऐप का लिंक भी गिवन है, कैसे पीडीएफ को डाउनलोड करें ये भी आपको वहाँ पे ऐप में गिवन है। ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी गिवन है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो इस तरीके से आप टेलीग्राम चैनल में जाएं और शाम के सात बजे डेली वोकैब का क्विज होता है। आपको ज़रा सा भी हेजिटेट होने की ज़रूरत नहीं है कि आपके एक क्वेश्चन सही होंगे कि दो क्वेश्चन सही होंगे कि एक भी नहीं होंगे। ठीक है, मैक्सिमम क्या होगा, ज़्यादा ज़्यादातर केस में आपके साथ यही होगा कि उसमें जितने भी क्वेश्चन चलेंगे वो कैब के, उसमें से एक भी आपका सही नहीं होगा। ठीक है, इससे ज़्यादा कुछ होने वाला नहीं है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। बट आप उसको कंटिन्यू रखिए, लगातार उसमें अपीयर होइए और कंटिन्यूटी बनाए रखिए। धीरे धीरे आप कुछ समय के बाद देखेंगे, जैसा कि आप सब लोग ग्रामर में या मैथ में या इंग्लिश में, रीजनिंग में, सारे सब्जेक्ट्स में पहले के कंपैरिजन में अब काफ़ी कंफर्टेबल फील कर रहे हैं।
ठीक इसी प्रकार से वोकैब में भी आप अपनी कंटिन्यूटी बनाए रखिए। हालांकि वोकैब के वीडियो, कॉम्प्रिहेंशन के वीडियो, ये सब आपको यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है, लेकिन वीडियो के अलावा भी, अ, टेलीग्राम चैनल में ये सारी चीज़ें चल रही हैं, तो आप अपनी कंटिन्यूटी वहाँ बनाए रखिए और आप देखेंगे कि कुछ समय के बाद धीरे-धीरे आपकी स्पीड और एक्यूरेसी वहाँ भी बढ़ने लगेगी, ठीक है, आपके अटेम्प्ट बढ़ने लगेंगे और बहुत सारे क्वेश्चन आपके करेक्ट होने लगेंगे, ठीक है। और यही कंटिन्यूटी यदि आप आगे लगातार बनाए रहेंगे तो कुछ दिनों के बाद आप देखेंगे कि अब मैक्सिमम क्वेश्चन आपके सही होने लगे, ठीक है। बात समझ में आई? तो इन चीज़ों का आप ज़्यादातर, अ, यूज़ करना सीखें, मैक्सिमम एफर्ट लें, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आप बनाएं, चाहे ग्रामर का हो या कॉम्प्रिहेंशन का हो या वोकैब का हो, कहीं का हो, किसी भी सब्जेक्ट का हो, चाहे इंग्लिश का हो, मैथ का हो, रीजनिंग का हो, जीके जीएस का हो, ठीक है, ताकि आपकी स्पीड और एक्यूरेसी दोनों बढ़ सके, ठीक है। चलिए तो अब इन चीज़ों को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं और अब हम लोग चलते हैं narration Part-02 में। narration Part-02 में चलने के पहले हम आपको थोड़ा सा बताते चले, रिवाइज करवाते चले। देखिए narration में हमने आपको बताया था कि ये डायरेक्ट है, ये इनडायरेक्ट है, इसको पहचानना हम लोगों ने सीखा था। और फिर इसके बाद हमने आपको बताया था कि किन किन चीज़ों में चेंज होता है, क्या क्या चेंज करता है डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में। हमने आपको बताया था ये प्रोनाउन का टेबल आपको याद होना चाहिए। यदि आपको ये प्रोनाउन का टेबल याद नहीं हो तो इसके लिए हमने आपको बताया था कि आप इसको अलग से पेज पे लिख के रख लीजिए, आप इसको अलग से पेज पे लिख के रख लीजिए। और इसके बाद हमने आपको बताया था कि प्रोनाउन का टेबल, प्रोनाउन का टेबल के अलावा आपको टेंस का स्ट्रक्चर, ये सारे स्ट्रक्चर आपको याद होने चाहिए, ठीक है। इसके बारे में हमने आपको बताया था कि यदि ये भी स्ट्रक्चर आपको याद नहीं हो तो आप इसको भी अलग से पेज पर लिख कर रख लें, ताकि आपको सेंटेंस को देखने और पहचानने में कहीं कोई असुविधा नहीं हो। सेंटेंस जब तक आप नहीं पहचानेंगे कि गिवन सेंटेंस का टेंस क्या है तो आपको हर बार दिक्कत जाएगी, ठीक है। और उसके बाद इस टेबल का यूज़ करके हम लोगों ने क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखा था। इनका ढेर सारा ये सब क्वेश्चन हम लोग बनाए थे। और इसके बाद देखिए पिछले क्लास में, अ, लास्ट क्वेश्चन हम लोगों ने ये वाला सॉल्व किया था। तो लास्ट क्वेश्चन पे, लास्ट लास्ट क्लास में हम लोग यहाँ पे इस ऑब्जेक्टिव पैटर्न के क्वेश्चन को बनाना सीखे थे। अब आज से हम लोग इसी पैटर्न के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चाहे narration के जितने भी कॉन्सेप्ट हैं, रूल्स हैं, उन सबको हम लोग सीखेंगे, पढ़ेंगे और साथ-साथ ऐसे क्वेश्चन को हम लोग बनाते चलेंगे, ठीक है। चलिए तो अब आज के क्लास की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अब यहाँ से देखिए, इस क्लास में भी वही बात है, इस क्वेश्चन में भी वही बात है। क्या बात है भाई? तो यहाँ पे देखिए ये क्या है, तो ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, ये क्या है, तो ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, ठीक है, ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट। और अब देखिए इस रिपोर्टिंग वर्ब का यहाँ पे ऑब्जेक्ट गिवन नहीं है। तो हमने आपको पिछले क्लास में क्या बताया था, यदि किसी भी रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट गिवन नहीं हो और डबल इन्वर्टेड कॉमा में सेकंड पर्सन प्रेजेंट हो, फिर से हम आपको फिर से बोर्ड पर लेकर चले और आपको हम थोड़ा सा रिवाइज करवाते चलें। हमने आपको बताया था कि यदि किसी भी सेंटेंस में, यदि किसी भी डायरेक्ट स्पीच में किसी भी डायरेक्ट स्पीच में रिपोर्टिंग वर्ब का अपना ऑब्जेक्ट गिवन नहीं हो, रिपोर्टिंग वर्ब का अपना ऑब्जेक्ट गिवन नहीं हो, लेकिन डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर अर्थात रिपोर्टेड स्पीच में, रिपोर्टेड स्पीच में सेकंड पर्सन प्रेजेंट हो, सेकंड पर्सन प्रेजेंट हो, तो इसका इनडायरेक्ट बनाने के लिए हम लोग इस रिपोर्टिंग वर्ब का, हम लोग इस रिपोर्टिंग वर्ब का कोई ना कोई ऑब्जेक्ट मानते हैं, ठीक है। और यदि जो ऑब्जेक्ट मानते हैं उसको यदि लिखना हो तो इसे को टेल में कन्वर्ट करते हैं। जो ऑब्जेक्ट मानते हैं उसको यदि हम लोग इनडायरेक्ट में नहीं लिखेंगे तो इससे को टेल में कन्वर्ट नहीं करते, ये जैसे लिखा है इनडायरेक्ट में हम लोग वैसे ही इसको कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। यही बात हमने आपको सिखाया था, ठीक है। जैसे इसका यदि हम लिखना चाहें तो हमारा आंसर क्या बनेगा, इसका आंसर दो तरीके से बनेगा। सबसे पहले इसका एक आइए हम लोग कॉमन ऑब्जेक्ट मान लें। तो मान लीजिए कि यहाँ पे हम मान लिए टू हर, टू हर, ठीक है। अब देखिए इसका जब डायरेक्ट से इनडायरेक्ट हम लोग बनाएंगे तो दो तरीके से बनेगा। पहला तरीका, हमें यहाँ पे हर लिखना हो, यदि हम हर लिखेंगे तो उसे को कन्वर्ट कर देंगे टेल में, तो हमारा आंसर यहाँ हो जाएगा ही टेल्स हर, और फिर यहाँ लगाएंगे दैट, ठीक है। अब ये पर्सन चेंज करना तो आप सीख ही चुके हैं, पिछले क्लास में यही सब हम लोगों ने काम किया था, ठीक है। इसी पे मैक्सिमम टाइम हम लोगों ने इन्वेस्ट किया था। तो आई का क्या हो जाएगा, आई का हो जाएगा ही, और लव का क्या हो जाएगा, हो जाएगा लव्स, you का हो जाएगा हर, ठीक है। दूसरी बात कि यदि हमें इस टेल को नहीं लिखना हो तो हम लोग कैसे आंसर करेंगे, हम लोग आंसर कहेंगे he says that, he says that he loves, he loves her, ठीक है। बात समझ में आ गई। देखिए दैट के बाद वाला जो पार्ट है दोनों में सेम है, दैट के बाद वाला पार्ट दोनों में सेम है। चेंजेस कहाँ पे है, सिर्फ यहाँ पे। यदि ऑब्जेक्ट लिखते हैं तो से को टेल में कन्वर्ट करते हैं, ऑब्जेक्ट नहीं लिखते हैं तो से को टेल में हम लोग कन्वर्ट नहीं करते। बात समझ में आ गई। चलिए तो अब इसके बाद हम लोग चलेंगे और कहाँ पे, तो एक नया कॉन्सेप्ट आज सीखेंगे हम लोग। नया कॉन्सेप्ट क्या सीखना है, जैसे इसी क्वेश्चन में हम यहाँ पे लगाते हैं Ram, Ram says, Ram says to Sita, Ram says to Sita, यहाँ पे हम लगा दिए I love you. अब आप जरा ध्यान दीजिए इसमें क्या मिल रहा है। इसके पहले पिछले क्लास तक में हम लोगों ने जहाँ तक भी पढ़ा था उसमें हम लोगों ने एक ही काम किया था कि ये था हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, ये था हमारा सब्जेक्ट और ये था हमारा ऑब्जेक्ट, और जो भी यहाँ पे सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट होता था वो सारे के सारे क्या होते थे, कोई ना कोई प्रोनाउन होते थे। अब यहाँ पे ये देखिए ये फर्स्ट पर्सन है, ये चेंज करेगा राम के अकॉर्डिंग, ये सेकंड पर्सन है, ये चेंज करेगा सीता के अकॉर्डिंग, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे कोई भी प्रोनाउन गिवन हमें नहीं है। अब यहाँ पे कोई प्रोनाउन यदि हम लोगों को गिवन नहीं है तो इसके अकॉर्डिंग हम लोग अप्रोप्रिएट प्रोनाउन अपने मन से पुट करेंगे। जैसे राम लड़का है तो इसके लिए हम लोग क्या यूज़ कर सकते हैं, ही का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। चूँकि ये सब्जेक्टिव केस में वर्ब के पहले आया इसलिए सब्जेक्टिव केस लेते हैं। अब ये देखिए टू क्या है, प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद क्या आता है, ऑब्जेक्टिव केस आता है, ठीक है। वर्ब के बाद भी क्या आता है, ऑब्जेक्टिव केस आता है। सीता क्या है, एक फीमेल है, तो इसके लिए हम लोग क्या यूज़ कर लेंगे, इसके लिए हम लोग मान लेंगे यहाँ पे हर।
ठीक है। और अब इसके अकॉर्डिंग हम लोग इसको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। लेकिन ये वाला जो पार्ट है, ये जो बाहर वाला या बाहर वाली वाला जो पार्ट है, ये सेम रहेगा, इसमें हम लोग कोई चेंज नहीं करते हैं। चेंज कहाँ पे होगा? अंदर वाले में, ठीक है। ही सेज, सॉरी, तो इसका आंसर क्या बनेगा? ही, इसका आंसर बनेगा he, sorry Ram, Ram tells, Ram tells Sita, Ram tells Sita that, अब यहाँ हो जाएगा he loves, he loves her, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो इसका आंसर क्या बन जाएगा? Ram tells Sita that he loves her. बात समझ में आ गई। इस तरीके से हम लोग बनाते हैं। तो आइए अब इस कॉन्सेप्ट को सीखने के बाद इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड हम लोग यहाँ पे कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखते हैं। यहाँ पे आइए, इस क्वेश्चन में जरा देखिए, इस क्वेश्चन में हमारा रिपोर्टिंग वर्ब क्या है? सी, ठीक है। ये रमेश क्या है? ये है हमारा सब्जेक्ट, ठीक है। रिपोर्टिंग वर्ब का ये सब्जेक्ट है। अब ये लड़का है, इसके लिए हम यहाँ पे क्या यूज़ कर लेंगे? ही का यूज़ कर लेंगे, ठीक है। अब ये देखिए, ये सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन है तो हमें कोई ना कोई ऑब्जेक्ट मानना होगा। ऑब्जेक्ट मानने की आपको कहीं कोई ज़रूरत नहीं होती, आप सीधा चलिए ऑप्शन में। अब देखिए सीधा हम लोग ऑप्शन में चले। सबसे पहले इस इन्वर्टेड कॉमा के बदले हम लोगों को क्या यूज़ करना है? दैट। तो देखिए दैट कहाँ कहाँ पे, यहाँ पे है, यहाँ पे है, तो ये दोनों हो सकता है, ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ठीक है। चलिए ये दो ऑप्शन कैंसिल हो गए, option number C, option number D दोनों कैंसिल हो गए। अब जरा देखिए ये क्या है, तो इसका टेंस क्या है भाई? तो इसका टेंस है present. Says, reporting verb says का टेंस क्या है? प्रेजेंट है। तो हमने आपको पिछले क्लास में क्या बताया था कि रिपोर्टिंग वर्ब, रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस यदि प्रेजेंट हो या फ्यूचर हो, रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस यदि प्रेजेंट हो या फ्यूचर हो, तो reported speech that is double inverted comma के अंदर जो सेंटेंस होता है उसका टेंस चेंज नहीं करेगा। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है विल। अब ये जो दो ऑप्शन हमारे पास बचे हैं, option number A and B, इसको जरा चेक कीजिए। इसमें देखिए विल लिखा हुआ है, इसमें क्या लिखा हुआ है? वुड लिखा हुआ है, तो ये क्या हो गया? कैंसिल हो गया, आंसर बन गया ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। बात समझ में आई, क्लियर है। नेक्स्ट यहाँ से आगे चलें, कुछ और क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे देखना शुरू करें। यहाँ पे देखिए ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, ये क्या है? ये है, इसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे ही, इसके लिए यूज़ करेंगे हर, <clears throat> ठीक है। यहाँ पे देखिए रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों गिवन है, बट दोनों क्या है? नाउन के फॉर्म में गिवन है, ठीक है। अब ये क्या है? ये सेकंड पर्सन है, ये किसके अकॉर्डिंग चेंज करेगा? Raveena, Raveena that is her के अकॉर्डिंग चेंज करेगा। और ये माई, माई किसके अकॉर्डिंग चेंज करेगा? रमेश दैट इज ही के अकॉर्डिंग चेंज करेगा, ठीक है। अब आप सिंपली चलिए सबसे पहले दैट को ढूंढिए। देखिए दैट किसमें है, तो दैट इसमें नहीं है, दैट इसमें नहीं है, ये दोनों हो गया कैंसिल, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब सेज का क्या करेंगे, से का क्या करेंगे, टेल में कन्वर्जन करेंगे। यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर बी में यहाँ सेज ही लिखा हुआ है, ये कैंसिल हो गया। अब हमारा आंसर क्या बनेगा, ये टेल। आगे का पार्ट भी जरा चेक कर लीजिए। आगे के पार्ट में देखिए इसका टेंस क्या था, प्रेजेंट, और ये क्या लिखा हुआ है, विल लिखा हुआ है। तो विल को वुड में चेंज करेंगे क्या, नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ देखिए चेंज किया है कि नहीं, यहाँ चेंज कर दिया, यहाँ चेंज कर दिया, इसलिए ये ऑप्शन नंबर बी कैंसिल हो गया। तो ये इसके कारण भी कैंसिल हो गया और इसके कारण भी कैंसिल हो गया, ठीक है। आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। बात समझ में आ रही है। इसी तरीके से आप देखेंगे कि विद इन फ्यू सेकेंड्स आप हर narration के क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, जिस तरीके से हम बता रहे हैं, जैसे हम बता रहे हैं, बस वैसे ही आप इसको प्रैक्टिस करते चलिए, समझते चलिए, इससे बाहर कुछ भी दिमाग लगाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, चलिए यहाँ देखें, ये देखिए, ये हमारा जो रिपोर्टिंग वर्ब है इसका टेंस क्या हो गया, ये हो गया फ्यूचर में। ठीक है, अब ये जब फ्यूचर में होगा इसका देखिए अपना रि-, आ, इस रिपोर्टिंग वर्ब से का, इस रिपोर्टिंग वर्ब से का अपना ऑब्जेक्ट गिवन नहीं है। आप, अ, डबल इन्वर्टेड में चलिए, इसमें देखिए कहीं सेकंड पर्सन है क्या, नहीं है, नहीं है तो हमें इसका ऑब्जेक्ट मानने की ज़रूरत नहीं है। आंसर में हम लोग क्या लिखेंगे, तो आंसर लिखेंगे हम लोग Kali will say that, Kali will say that. देखिए सारे क्वेश्चन को यहाँ पे थोड़ा सा रुक के हम लोग आराम से समझते चले। Kali will say that, Kali will say that, Kali will say Meera. अब देखिए काली will say Meera, यहाँ पे मीरा को ऑब्जेक्ट बना दिया। मीरा को हम ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते, मीरा को हम ऑब्जेक्ट तब बनाएंगे जब रिपोर्टेड स्पीच में ये मीरा कॉमा से सेपरेट किया हुआ होगा। ठीक है, तो इस कॉन्सेप्ट को भी हम लोग नहीं पढ़े, इसको हम लोग आगे पढ़ेंगे, जब पढ़ेंगे तब इस कॉन्सेप्ट को यूज़ करेंगे। फिलहाल ये मीरा इस रिपोर्टिंग वर्ब से का ऑब्जेक्ट नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी हो गया गलत। ठीक है, अब इन तीनों में से कोई एक ही हमारा आंसर होगा। यहाँ पे आ जाइए, रिपोर्टिंग वर्ब से का टेंस क्या है, फ्यूचर है। तो हमने आपको पिछले क्लास में क्या बताया था, हमने आपको पिछले क्लास में बताया था कि रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस यदि प्रेजेंट या फ्यूचर में हो, प्रेजेंट या फ्यूचर में हो, तो रिपोर्टेड स्पीच का that is double inverted comma के अंदर जो सेंटेंस होता है उसका टेंस चेंज नहीं करता। ठीक है, उसके अकॉर्डिंग इस विल का वुड में कन्वर्जन होगा क्या, नहीं होगा। तो ऑप्शन बी में देखिए विल का वुड बना दिया, इसलिए ये भी गलत हो गया। अब दो ही ऑप्शन बचा हमारे पास, ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर सी। देखिए दोनों में डिफरेंस कहाँ पे है, Meera will swim in the river, दोनों में सेम लिखा हुआ है। अब हमारा आंसर क्या बनेगा, उसके पहले के पार्ट को चेक करें, दैट के पहले के पार्ट को देखिए, यहाँ पे विल को रिमूव कर दिया गया, विल को रिमूव कर दिया तो ये गलत हो गया, क्योंकि ये लिखा हुआ था फ्यूचर में और यहाँ पे ये लिखा हुआ है प्रेजेंट में, तो प्रेजेंट में हम इसका टेंस चेंज नहीं कर सकते, इसलिए ये ऑप्शन भी हमारा कैंसिल हो गया। हम, हमारा आंसर क्या बना, हमारा आंसर बना ऑप्शन नंबर ए। आंसर क्या बना, आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम लोगों को क्या कर, क्या करना है, यहाँ पे देखिए ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब है, ये क्या है, ये हमारा सब्जेक्ट, ये हमारा ऑब्जेक्ट, ये सब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट, ये क्या है, ये सेकंड पर्सन है, ये माधव के अकॉर्डिंग चेंज करेगा। माधव लड़का, इसके लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे, तो प्रोनाउन हिम का यूज़ करेंगे। राम लड़का, इसके लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे, तो इसके लिए हम लोग प्रोनाउन ही का यूज़ करेंगे। ठीक है, बात समझ में आ गई। अब सबसे पहले से का क्या होगा, कन्वर्जन हो जाएगा टेल में। से का किसमें कन्वर्जन होगा, टेल में। सब में देखिए सब में टेल से लिखा हुआ है। ठीक है, तो आप छोड़ दीजिए इसको। अब आप दैट के बाद वाले के पार्ट को चेक कीजिए, यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, आर, और इसका टेंस क्या है, इसका टेंस है प्रेजेंट। ठीक है, तो रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस यदि प्रेजेंट या फ्यूचर में हो तो रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेंज नहीं करता है। अब आप आ जाइए इस आर, इस यू को हम लोग किसमें चेंज करेंगे, हिम के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा। ये देखिए ही, ही, ही और ही, ठीक है। अब देखिए ही के साथ हम लोग ये प्रेजेंट में क्या यूज़ किया गया है, यहाँ पे यू के साथ लिखा हुआ है आर, तो हम लोग ही के साथ क्या यूज़ करेंगे, इसका यूज़ करेंगे। ऑप्शन चेक कर लीजिए, ऑप्शन नंबर डी में इज है क्या, नहीं है, कैंसिल। सी में इज है क्या, नहीं है, कैंसिल। ऑप्शन नंबर बी में देखिए इज है क्या, नहीं है, ये भी कैंसिल। ऑप्शन नंबर ए में देखिए इज है, है, तो ये हो गया हमारा आंसर। बात समझ में आ रही है। इस तरीके से हम लोग किसी भी बड़े से बड़े क्वेश्चन का एकदम आसान तरीके से आंसर कर सकते हैं, ठीक है। तो अब आते हैं हम लोग इस क्वेश्चन पे। अब देखिए ये हमारा जो क्वेश्चन है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस क्या है, रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस है प्रेजेंट, सॉरी फ्यूचर। तो देखिए सब में will tell लगा होगा, ये देखिए will tell, will tell, will tell, will tell, ठीक है। यहाँ तक का पार्ट सबका करेक्ट है। अब आप सेकंड पार्ट में पहुंचे, सेकंड पार्ट में जरा देखिए, सेकंड पार्ट में आर एस में रिपोर्टेड स्पीच में देखिए क्या लिखा हुआ है, तो रिपोर्टेड स्पीच में लिखा गया है आर। इसका टेंस चेंज करेगा क्या, नहीं करेगा, ठीक है। You change करेगा किसके अकॉर्डिंग, you change करेगा माधव के अकॉर्डिंग, you किसके अकॉर्डिंग, इसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे क्या है ये, इसके बदले हम लोग यूज करते हैं, इसके बदले क्या यूज करते हैं, तो इसके बदले यूज करते हैं ही। तो यहाँ पे हम लोग क्या यूज करेंगे, यहाँ पे यू की जगह हम लोगों को क्या लिखना होगा, हम लोगों को लिखना होगा ही। क्या लिखना होगा, ही। तो यहाँ देखिए सब में लगा हुआ है ही, ठीक है। अब देखिए अब यू ही के साथ हम लोग क्या यूज करेंगे, यहाँ पे यू के साथ यूज किया गया था आर, तो ही के साथ क्या यूज करेंगे, इज का यूज करेंगे। ही के साथ क्या यूज करेंगे, इज का यूज करेंगे, ठीक है। अब देखिए इसमें कुड लिखा हुआ है ये कैंसिल, इसमें वुड लिखा हुआ है ये कैंसिल, इसमें वर लिखा हुआ है ये कैंसिल, अब इसमें यहाँ वॉज लिखा हुआ है, अर्थात कहीं ना कहीं प्रिंटिंग मिस्टेक है, ठीक है। किसी न किसी एक ऑप्शन में, या तो ऑप्शन नंबर ए में या तो ऑप्शन नंबर बी में, इन दोनों में से किसी एक में इज का यूज होना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए में मान लीजिए यहाँ पे वॉज के जगह मान लीजिए कि यहाँ पे इज लिखा हुआ है। अब जरा चेक करके देखिए हम लोग, he is a good player of cricket, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हो गया हमारा आंसर, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग। अब चलते इस क्वेश्चन में। ये क्वेश्चन देखिए आपके SSC CHSL 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को आइए हम लोग देखें कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले ये देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, रिपोर्टिंग वर्ब है। रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस क्या है, प्रेजेंट, ठीक है। इसका टेंस क्या है, प्रेजेंट, ठीक है। तो ये आई किसके अकॉर्डिंग चेंज करेगा, ही के अकॉर्डिंग। तो आई की जगह क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा, ठीक है। आई की जगह क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा, ठीक है। आई की जगह क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ देखिए ही, ठीक है, he said, इसमें देखिए दैट का यूज़ नहीं किया गया तो ये ऐसे कैंसिल हो गया। इसमें भी दैट का यूज़ नहीं किया गया, ये भी कैंसिल हो गया, ठीक है। और रिमेनिंग ऑप्शन की तरफ चले, यहाँ पे देखिए दैट लिखा हुआ है। इस रिपोर्टिंग वर्ब से का देखिए अपना कोई ऑब्जेक्ट नहीं है और डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर देखिए यू नहीं है, इसलिए इसका ऑब्जेक्ट लिखने की और मानने की भी हमें कोई ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ देखिए सेज ही रहेगा, ये चेंज नहीं करेगा, ठीक है। अब ये देखिए आई का हो जाएगा ही, तो ही के साथ हम लोग प्रेजेंट में क्या यूज़ करेंगे, इसका यूज़ करेंगे। ऑप्शन नंबर डी में देखिए क्या यूज़ किया गया, वॉज यूज़ किया गया, तो ये क्या हो गया, कैंसिल हो गया। हमारा करेक्ट आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर सी। बात समझ में आ रही है, क्लियर है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं।
और चलते हैं कुछ और नए क्वेश्चन की तरफ। यहाँ भी देखिए, यहाँ भी रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस क्या है, रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस है प्रेजेंट। इसमें देखिए कहीं सेकंड पर्सन है नहीं है, तो हम सेज का सेज ही लिखेंगे। ये देखिए सेज वांटेड टू बाई गलत हो गया, ये देखिए सेड गलत हो गया, सेज और सेज, या तो ऑप्शन नंबर बी और सी ये दोनों कैंसिल हो गए, या तो ए होगा या तो डी होगा, इन्हीं दोनों में से कोई एक होगा। अब सबसे पहले सेज के बाद हमें क्या लिखना होता है, दैट, तो यहाँ दैट लगा हुआ है, यहाँ that missing है, ठीक है। अब सी देखिए, सी क्या है, थर्ड पर्सन है, थर्ड पर्सन में कहीं कोई चेंज नहीं होता है। और ये रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस क्या है, तो रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस है प्रेजेंट। रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस यदि प्रेजेंट हो या फ्यूचर हो तो रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेंज नहीं करता, ठीक है। तो ये वांट्स का वांट्स ही रहेगा, सी वांट्स, ये देखिए she wants to buy this dress, तो ये आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, लेकिन इसमें दैट का यूज नहीं किया गया इसलिए ये गलत हो गया। अब इसमें देखिए she wants to buy this dress, इसमें यहाँ that present है, आंसर बना हमारा option number D, correct answer is option number D, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। She says I go for a walk every morning, कुछ नहीं करना है इसमें। देखिए ये क्या है, देखिए ये क्या है, ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, ठीक है। इसके बाद दैट होना चाहिए। यहाँ देखिए सेड, यहाँ देखिए सेड, ये दोनों गलत हो गए। ये देखिए सेज that, ये देखिए सेज that, ठीक है। अब देखिए आई किसके अकॉर्डिंग चेंज कर जाएगा, सी के अकॉर्डिंग, तो आई की जगह क्या लिखेंगे, सी लिखेंगे, ठीक है। अब सी लिखेंगे तो सी के साथ क्या लिखेंगे हम, गोज लिखेंगे। ऑप्शन नंबर सी में देखिए यहाँ आई को लिखा हुआ है, यहाँ पर्सन ही चेंज नहीं किया इसलिए ये कैंसिल हो गया। इसमें पर्सन को चेंज कर लिया गया और गो को गोज में चेंज कर दिया गया। आंसर बन गया हमारा ऑप्शन नंबर ए, आंसर बना ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, फादर सेज। देखिए फिर यहाँ रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस क्या है, प्रेजेंट है, और रिपोर्टिंग वर्ब का अपना ऑब्जेक्ट नहीं है। यहाँ देखिए Kashmir is the heaven of earth, ठीक है, ये एक स्टेटमेंट है, इसका टेंस क्या है, इसका टेंस भी प्रेजेंट, ठीक है, तो इसका टेंस चेंज नहीं करेगा। सबसे पहले रिपोर्टिंग वर्ब को हम पकड़ लें, रिपोर्टिंग वर्ब को चेक कर लें। यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है, सेड गलत हो गया, और इसमें देखिए फादर इज सेइंग, यहाँ पे इज सेइंग, ये देखिए ये क्या था, ये था वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, अर्थात इसका टेंस क्या था, प्रेजेंट इंडेफिनिट, और यहाँ पे इज सेइंग इसको बना दिया गया प्रेजेंट कंटिन्यूअस, तो टेंस इसका हम चेंज नहीं कर सकते, इसलिए ये दोनों ऑप्शन कैंसिल हो गए। या तो ऑप्शन सी होगा या तो ऑप्शन डी होगा। यहाँ देखिए father says that Kashmir was, यहाँ कश्मीर के साथ वॉज का यूज नहीं करेंगे, इस वॉज का यूज हम लोग तब करते हैं जब प्रेजेंट, सॉरी जब ये रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में होता है, ठीक है। जब रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में हो या फ्यूचर में हो तो रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेंज नहीं करता है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। इसलिए आंसर हमारा क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ से। अब देखिए आपको काफ़ी मज़ा आ रहा होगा किस तरीके से हम एकदम आसान तरीके से बड़े से बड़े क्वेश्चन का या किसी भी गिवन क्वेश्चन का हम लोग आंसर कर पा रहे हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखें Netra says that the flowers look beautiful. देखिए इस क्वेश्चन में यहाँ ऑलरेडी दैट लगा हुआ है, इस क्वेश्चन में देखिए कहीं भी डबल इन्वर्टेड कॉमा का यूज़ नहीं किया गया। दैट इज़ कि ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन इनडायरेक्ट का है। अब इसको हमें किसमें कन्वर्ट करना होगा, डायरेक्ट में कन्वर्ट करना होगा। यहाँ देखिए नेत्रा सेज है, ठीक है, तो हमारा जो, अ, अ, हमारा जो डायरेक्ट बनेगा उसमें भी हम लोग क्या लिखेंगे, उसमें भी हम लोग लिखेंगे नेत्रा सेज। अब देखिए सबसे पहले इसका टेंस चेक कर लें हम लोग। यहाँ पे रिपोर्टिंग वर्ब लिखा हुआ है पास्ट में, तो ये तो कैंसिल हो गया। बी हो सकता है, सी हो सकता है, डी हो सकता है, ये तीनों यहाँ पे सेम है, ठीक है। अब इसके बाद वाले पार्ट को आप चेक कीजिए, the flowers look beautiful, the flowers look beautiful. तो हमारा ये जो स्टेटमेंट है एज इट इज़ यूज किया जाएगा, ठीक है, क्योंकि फ्लावर क्या है, ये है थर्ड पर्सन, थर्ड पर्सन में कहीं कोई चेंज नहीं होता है, ठीक है। फर्स्ट पर्सन होता तो उसका पर्सन चेंज करता है रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है। फर्स्ट पर्सन और सेकंड पर्सन चेंज करता है, थर्ड पर्सन में कहीं कोई चेंज नहीं होता। तो ये क्या है, थर्ड पर्सन, तो इसमें कहीं कोई चेंज नहीं होना है। ऑप्शन नंबर सी में देखिए यहाँ फ्लावर है, फ्लावर है और यहाँ पे हैव लगा दिया, अर्थात इसका टेंस ही चेंज कर दिया और ये बिल्कुल बेतुका टेंस है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का एरर भी है, फ्लावर है तो यहाँ पे हैज होता है, इसमें एस होता तो यहाँ पे हैव होता, ठीक है। तो इसका टेंस क्या है, तो इसका टेंस है ये क्या है, ये है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, अर्थात इसका टेंस क्या है, फ्लावर्स लुक ब्यूटीफुल का टेंस क्या है, इसका टेंस है प्रेजेंट इंडेफिनिट। तो हमें जो आंसर करना होगा वो आंसर भी हमारा किसमें होना चाहिए, प्रेजेंट इंडेफिनिट में। यहाँ देखिए फ्लावर्स और यहाँ पे लुक्स, ये है प्लूरल और ये बना दिया गया सिंगुलर, ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का एरर बन गया, ऑप्शन नंबर बी भी कैंसिल हो गया। अब ये देखिए फ्लावर्स और ये लुक, यहाँ पे सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की ट्यूनिंग है, ये करेक्ट पार्ट है, हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी। क्या आंसर बनेगा, तो आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी। ये क्वेश्चन कब का पूछा गया, सी एच एस एल 2019 का पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। आप देख पा रहे हैं इसी तरीके से narration के बड़े से बड़े क्वेश्चन को आप आसान तरीके से बना सकते हैं। अब यहाँ पे आइए, इस क्वेश्चन में देखिए हम लोगों को क्या करने की जरूरत है, ये भी पूछा गया आपके सी एच एस एल 2019 में, ठीक है। अब आइए देखें यहाँ पे हम लोगों को क्या करने की जरूरत है। सबसे पहले देखिए यहाँ पे क्या लगा हुआ है, दैट लगा हुआ है, अर्थात जो क्वेश्चन गिवन है, जो स्टेटमेंट गिवन है वो कहाँ पे गिवन है, वो इनडायरेक्ट में गिवन है। तो हमें किसमें कन्वर्ट करना होगा, डायरेक्ट में कन्वर्ट करना होगा। तो से का से ही रखेंगे हम लोग, ठीक है, क्योंकि फ्रेंड्स कैसा है, प्लूरल है, तो इसके साथ वर्ब कैसा है, ये प्लूरल है। अब सबसे पहले इसी पे आप एलिमिनेट कर लीजिए। यहाँ पे देखिए सेड लिखा हुआ ये कैंसिल हो गया, यहाँ पे सेज है ये हो सकता है, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आर सेइंग ये भी कैंसिल हो गया, यहाँ देखिए फ्रेंड्स से, दैट इज हमारा आंसर या तो बी में होगा या तो डी में होगा, ठीक है। अब देखिए दैट के बाद वाले पार्ट को देखिए, मेनी यंग पीपल आर, अब सबसे पहले आप इसका टेंस ही पकड़ लीजिए। अब ये मेनी यंग पीपल, ये मेनी यंग पीपल क्या है, ये है थर्ड पर्सन, थर्ड पर्सन है तो ये चेंज नहीं करेगा, ठीक है। थर्ड पर्सन चेंज नहीं करता है तो मेनी पीपल आर, तो सारे सेंटेंस में आर ही होना चाहिए। तो जो भी प्रोबेबल ऑप्शन हमारा बचा है ऑप्शन नंबर बी और डी, दोनों में हम चेक कर लें किसमें आर लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पे आर लिखा हुआ है, यहाँ पे वर लिखा हुआ है, यहाँ पे वर लिखा है इसलिए बी कैंसिल, आर लिखा है इसलिए डी करेक्ट हो गया, ठीक है। मतलब आप यहाँ से ये समझने का प्रयास कीजिए कि जब भी कभी हमें किसी भी क्वेश्चन को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में या इन <clears throat> या इनडायरेक्ट से डायरेक्ट में कन्वर्ट करना होगा, तो सबसे पहले हम रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस चेक कर लेंगे, रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस चेक कर लेंगे, पर्सन चेक कर लेंगे और इसका टेंस चेक कर लेंगे, ठीक है। मैक्सिमम केस में केवल इन तीन चीज़ों पे आपका आंसर तय हो जाता है, आपका आंसर क्लियर हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग, यहाँ देखिए my father says prices are shooting up alarmingly, ठीक है। प्राइसेस सेज, देखिए ये क्या है, डबल इन्वर्टेड में है, मतलब क्या है कि ये डायरेक्ट का है, इसको इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो दैट चाहिए। सबसे पहले आप इसका टेंस चेक कर लीजिए, रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस क्या है, प्रेजेंट है। रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस क्या है, प्रेजेंट है। यहाँ देखिए सेट कैंसिल हो गया, ये सेज, ये सेज, ये सेज, इन तीनों में से कोई भी हो सकता है। अब दैट के बाद देखिए प्राइस, प्राइस क्या है, थर्ड पर्सन, थर्ड पर्सन इसमें कहीं कोई चेंज नहीं होगा, तो हमारा जो आंसर बनेगा उसमें भी हमें लिखना होगा प्राइसेस आर, प्राइसेस आर. अब जरा आ जाइए ऑप्शन को आप चेक कर लीजिए किसमें प्राइसेस आर लिखा हुआ है। यहाँ देखिए प्राइसेस आर लिखा है क्या, नहीं लिखा है, ये भी कैंसिल। प्राइसेस आर लिखा है क्या, हाँ लिखा है, ये हो सकता है। यहाँ प्राइसेस आर लिखा है क्या, नहीं लिखा है, ये भी कैंसिल। देखिए आपका आंसर क्या बन गया, आंसर बना ऑप्शन नंबर बी। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि अभी आज के इस क्लास में हम लोगों ने अभी तक जितने भी क्वेश्चन सॉल्व किए इन सब का आंसर सिर्फ दो तीन चीज़ों पे निर्भर करता है। किन किन चीज़ों पे, तो पहला रिपोर्टिंग वर्ब, दूसरा जो रिपोर्टेड स्पीच है उसका जो पर्सन है फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन, या मुख्य रूप से सबसे पहले आप उसका टेंस ही चेक कर लीजिए, अर्थात डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर या दैट के बाद जो भी सेंटेंस गिवन है आप उसके टेंस को केवल पकड़ लीजिए, रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस और उसका टेंस, ठीक है। तो हमने आपको पिछले क्लास में भी बताया, आज के क्लास में भी हमने आपको कई बार रिपीट कर दिया। रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस यदि प्रेजेंट हो या फ्यूचर हो तो रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेंज नहीं करता। बात समझ में आ रही है, <clears throat> ठीक है। तो मैक्सिमम आंसर आपका प्रेजेंट या फ्यूचर वाला यदि रिपोर्टिंग वर्ब होगा तो इसी पे आपका आंसर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ और चीज़ों को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए ये जो रिपोर्टिंग वर्ब है ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, इसको देखिए कहाँ लिख दिया गया, रिपोर्टेड स्पीच के राइट साइड में। यहाँ पे देखिए इन्वर्टेड कॉमा मिसिंग है, यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा मिसिंग है, इन्वर्टेड कॉमा यहाँ पे मिसिंग है, ठीक है। अब देखिए बबीता से, तो सबसे पहले इसका टेंस क्या है, तो इसका टेंस है प्रेजेंट, और इसका टेंस क्या है, तो इसका टेंस है प्रेजेंट परफेक्ट, ठीक है। अब आ जाइए तो जरा आंसर चेक कर लीजिए, ये देखिए सेट कैंसिल, ये देखिए सेट कैंसिल, हमारा आंसर क्या रहेगा, बबीता से, तो बबीता यहाँ भी है सेट, तो एक ही ऑप्शन है जिसमें बबीता से है, सीधा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन में। यहाँ पे देखिए आर प्रिंसिपल से, ठीक है, our principle says rules are to be followed at any cost. तो सबसे पहले रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस क्या है, रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस क्या है, तो रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस है प्रेजेंट, ठीक है। तो चलिए जरा ऑप्शन चेक कर लें, प्रेजेंट होना चाहिए, एडवाइज्ड गलत, ये टोल्ड गलत, ये सेड गलत, एक ही आंसर है ऑप्शन नंबर बी।
एक ही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। देख रहे हैं कितने आसान तरीके से आपका आंसर हो जाता है। अब इसके बाद आइए हम लोग यहाँ से सीखेंगे। अभी तक हम लोगों ने जो सीखा था कि रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस यदि प्रेजेंट हो या फ्यूचर हो तो रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेंज नहीं करता। अब हम लोग यहाँ से सीखेंगे कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो, यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो तो रिपोर्टेड स्पीच पे उसका किस तरीके से प्रभाव पड़ता है। इसको जानने के लिए सबसे पहले आप इस टेबल को देखिए ध्यान से, इनका कन्वर्जन कैसे होता है। <clears throat> देखिए, यदि रिपोर्टिंग वर्ब, यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो, यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो तो रिपोर्टेड स्पीच का टेंस यदि प्रेजेंट इंडिफिनिट हो तो उसको चेंज करेंगे पास्ट इंडिफिनिट में। इसका टेंस यदि प्रेजेंट कंटिन्यूअस हो तो चेंज करेंगे पास्ट कंटिन्यूअस में। इसका टेंस यदि प्रेजेंट परफेक्ट हो तो चेंज करेंगे पास्ट परफेक्ट में। इसका टेंस यदि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस हो तो चेंज करेंगे पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में। आपको इनको लिख करके याद करना होगा, या याद नहीं रहे तो कुछ समय के लिए आपको इसको अलग से पेज पर लिख के हाथ में रखना होगा। कब? जब आप narration के क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होंगे तब। तो ये सारी चीज़ें आपके हाथ में होनी चाहिए, तो आप आसान तरीके से इसको सीख पाएंगे, समझ पाएंगे। अब रिपोर्टिंग वर्ब यदि पास्ट में हो, reported speech that is double inverted comma के अंदर जो सेंटेंस लिखा हो उसका टेंस यदि पास्ट इंडिफिनिट हो तो उसको, उसको चेंज करेंगे हम लोग पास्ट परफेक्ट में। उसका टेंस यदि पास्ट कंटिन्यूअस हो तो चेंज करेंगे पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में। उसका टेंस यदि पास्ट परफेक्ट हो तो टेंस में कहीं कोई परिवर्तन नहीं होगा। उसका टेंस यदि पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में हो तो उसके टेंस में कहीं कोई परिवर्तन नहीं होगा। बात समझ में आ रही है? यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग और चलते हैं कुछ और कॉन्सेप्ट को सीखते हैं। आप देखेंगे कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो, आप देखेंगे कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो, ठीक है, तो ये सब जो वर्ब हैं इज एम आर, इनको हम लोग चेंज कर देते हैं वॉज वर में, ठीक है, वॉज वर में। तो कब वॉज लगेगा कब वर लगेगा ये आप सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग डिसाइड कर सकते हैं। सब्जेक्ट जैसा रहेगा वैसा वर्ब लेगा, ठीक है। वॉज वर हो, अर्थात तो वॉज वर क्या होता है, तो ये होता है वर्ब का सेकंड फॉर्म। वर्ब का सेकंड फॉर्म हो गया मतलब क्या हो गया, ये हो गया पास्ट इंडिफिनिट। तो पास्ट इंडिफिनिट को कहाँ चेंज करते हैं, पास्ट परफेक्ट में। अर्थात इसको हम लोग कहाँ कन्वर्ट करेंगे, तो इसको हम लोग कन्वर्ट करते हैं हैड में या हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में, ठीक है। हैज़ है वो तो इसको हम लोग कन्वर्ट करेंगे हैड में। डू डज हो तो कन्वर्ट करेंगे डिड में। कैन का कुड, शैल का शुड, मे का माइट, विल का वुड, मस्ट को हम लोग कन्वर्ट करते हैं हैड टू में। इसको आपको विशेष रूप से याद रखना होगा, मस्ट को किस में कन्वर्ट करते हैं, तो हैड टू में कन्वर्ट करते हैं। ये आपको याद रखने की ज़रूरत है। यहाँ से आगे बढ़ते हैं, कुछ और शब्द हैं जिनमें परिवर्तन देखने को मिलता है जिसको हम लोग बदलते हैं। तो अगो को हम लोग लिखते हैं बिफोर में, अगो रहेगा तो इसको हम लोग कन्वर्ट कर देंगे बिफोर में, कम रहेगा तो गो में, हेंस का देंस, हेंस फोर्थ का देंस फोर्थ। ये आपके एग्जाम में कभी आज तक दिखाई नहीं पड़ा, तो आप इसको यदि याद नहीं रखें, आप इसको यदि भूल जाएं तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। हियर का देयर ये जम के यूज़ देखने को मिलता है। ये हीदर थीदर ये भी देखने को आपको नहीं मिलता, इसको भी आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट का दिन ये कभी कभी मिलता है। लास्ट डे को हम लोग कन्वर्ट करते हैं प्रीवियस डे में, ये येस्टरडे गिवन हो उसको भी कन्वर्ट करते हैं प्रीवियस डे में, येस्टरडे को भी प्रीवियस डे, तो येस्टरडे हो या लास्ट डे हो उसको प्रीवियस डे में, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट डे को हम लोग कन्वर्ट करते हैं फॉलोइंग डे में। नाउ को देन में, दीज का दोज, दिस का दैट, दस का सो, दस का सो, ठीक है। टुडे को दैट डे, टुडे को दैट डे में, ठीक है। टुमारो का नेक्स्ट डे, टुमारो का next day, tonight that night, tonight को दैट नाइट में कन्वर्ट करते हैं, येस्टरडे प्रीवियस डे, ठीक है। तो इन बातों को अब आपको याद रखना होगा। आइए इनका कुछ एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, और इनका कुछ एग्जाम्पल लेके इनको एग्जाम्पल के माध्यम से सीखने समझने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले आइए इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग। देखिए एग्जाम्पल में हम लोग क्या लेते हैं, जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, ही सेड, यहाँ पे he, he said to, he said to her, he said to her I am, I am coming, coming to, I am coming to you now, ठीक है। अब आप ज़रा ध्यान दीजिए, इसका टेंस भी आप चेक कर सकते हैं। हमने आपको टेंस पढ़ाते समय बताया था, यदि किसी सेंटेंस में नाउ लगा हो तो वो सेंटेंस रहता है प्रेजेंट कंटिन्यूस में। देखिए प्रेजेंट कंटिन्यूस में लगा हुआ है टेंस, ठीक है। अब देखिए जब इसको हम लोग डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो हम लोग क्या क्या लिखेंगे इसके जगह पे। सबसे पहले ही लिख दिए सेड का क्या कन्वर्जन होता है, तो सेड को कन्वर्ट करते हैं टोल्ड में, तो यहाँ पे लिखेंगे टोल्ड, टोल्ड के साथ हम लोग टू लगाते नहीं हैं, सीधा लिखेंगे हर। हर के बाद क्या लिखते हैं, तो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं दैट, ये हो गया दैट। अब ये आई किसके अकॉर्डिंग चेंज करेगा, ही के अकॉर्डिंग, तो आई का क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा, ठीक है। ये एम है, इज एम आर है, इसको हम लोग किसमें कन्वर्ट करेंगे, तो सबसे पहले ये देखिए इज एम आर के साथ ये क्या लगा हुआ है, कमिंग, इसका टेंस क्या हो गया, तो इसका टेंस हो गया प्रेजेंट कंटिन्यूस। प्रेजेंट कंटिन्यूस को कहाँ कन्वर्ट करते हैं, पास्ट कंटिन्यूस में, ठीक है। वैसे अगर आपको समझ में नहीं आता है तो इस इज एम आर को हम लोग किसमें कन्वर्ट करते थे, वॉज वर में, तो ही के साथ क्या लगेगा, वॉज, ही के साथ क्या लगेगा, वॉज लगेगा, ठीक है। कम को किसमें चेंज करते थे, गो में, तो कमिंग का क्या हो जाएगा, गोइंग हो जाएगा। कमिंग का क्या हो जाएगा, गोइंग, गोइंग टू। अब ये यू, यू किसके अकॉर्डिंग, हर के अकॉर्डिंग, ठीक है। ये भी ऑब्जेक्टिव केस में और ये भी ऑब्जेक्टिव केस में, दोनों का केस क्या है, सेम है, दोनों का केस क्या है, सेम है, तो सीधा आपस में इंटरचेंज हो गया। हर नाउ का क्या हो जाएगा, नाउ का हो जाएगा देन, नाउ का क्या हो जाएगा, देन, नाउ का देन. बात समझ में आई। तो इस प्रकार से इनका कन्वर्जन होता है। अब मान लीजिए कि इसमें यहाँ पे टू हर गिवन नहीं होता, ये ऑब्जेक्ट इसका गिवन नहीं होता, तो हमें कोई ना कोई ऑब्जेक्ट मानना पड़ता, तो हमें कोई ना कोई ऑब्जेक्ट मानना पड़ता, और जो ऑब्जेक्ट मानते हैं उसके अकॉर्डिंग हम लोग यू को यहाँ पे चेंज करते हैं। बाकी सारी चीज़ें एज इट इज़ है, वही है, वैसी ही है, ठीक है। तो आइए अब हम लोग इसके आगे चलते हैं और चलते हैं स्लाइड में, कुछ क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करना शुरू करते हैं। इस पहले क्वेश्चन के लिए देखिए हमने यहाँ पे इस प्रोनाउन के टेबल को आपके सामने रखा हुआ है। तो सबसे पहले आप इस क्वेश्चन को जरा देखिए, रमेश सेड, देखिए रिपोर्टिंग वर्ब क्या है, सेड है, इसका टेंस क्या है, पास्ट है, ठीक है।
इसका अपना कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, लेकिन डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आप देखिए कहीं भी सेकंड पर्सन प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। अब सेकंड पर्सन प्रेजेंट नहीं है तो काम और आसान है। सेड को हम टोल्ड में कन्वर्ट नहीं करेंगे। सारे ऑप्शन में क्या होना चाहिए, सेड ही होना चाहिए। सेड के बाद क्या होना चाहिए, दैट होना चाहिए। यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर सी में सेड के बाद दैट है क्या, नहीं है, तो ये ऐसे ही कैंसिल हो गया। यहाँ पे देखिए डी में सेड के बाद दैट है क्या, नहीं है, तो ये भी कैंसिल हो गया। अब यहाँ पे देखिए सेड that, said that, ठीक है। अब आ जाइए, ये क्या लिखा हुआ है, विल, और इसका टेंस क्या है, इसका टेंस है वर्ब का सेकंड फॉर्म, ये है पास्ट। पास्ट है तो विल का पास्ट क्या होता है, वुड होता है। तो हमारा आंसर क्या होगा, वुड होगा। यहाँ पे क्या लिखा है, विल लिखा है, तो ए कैंसिल हो गया, आंसर बन गया ऑप्शन नंबर बी। आंसर बन गया ऑप्शन नंबर बी। बात समझ में आ रही है, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे देखने का, समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे देखिए Pooja said I write a novel, Pooja said I write a novel. तो सबसे पहले हम लोगों का काम क्या है कि रिपोर्टिंग वर्ब को पकड़ना है। रिपोर्टिंग वर्ब का टेस्ट चेक कीजिए, प्रेजेंट है क्या, नहीं। फ्यूचर है क्या, नहीं। पास्ट है क्या, हाँ है। चलिए ये पास्ट है, तो अब ये क्या है, राइट। ये राइट क्या है, ये है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, तो इसको किसमें कन्वर्ट कर देंगे, वर्ब के सेकंड फॉर्म में। क्यों, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का टेंस क्या होता है, तो इसका टेंस होता है प्रेजेंट इंडिफिनिट, और इसका टेंस क्या होता है, पास्ट इंडिफिनिट। तो प्रेजेंट इंडिफिनिट को कहाँ ले जाना था, पास्ट इंडिफिनिट में, ठीक है। तो सबसे पहले आप ऑप्शन चेक कर लीजिए, रोट। सबसे पहले क्या चेक करेंगे, ये देखिए रोट, ये देखिए रोट, ये देखिए रोट, यहाँ देखिए वॉज रिटर्न, ये कैंसिल हो गया। अब इसमें देखिए, इसमें पूजा के बाद सेड तो लगा ही नहीं है, इसलिए ये और कैंसिल हो गया। अब यहाँ देखिए सेड that यहाँ लगा हुआ है, यहाँ देखिए सेज लगा दिया गया, इसलिए ये कैंसिल हो गया। आंसर क्या बन गया, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अब आप देख रहे हैं कितने मजे के साथ हम लोग क्वेश्चन से खेलना सीख रहे हैं और कितने मजे के साथ हम लोग क्वेश्चन से खेल भी रहे हैं। अब इस क्वेश्चन में देखिए, तो हमने आपको पहले से क्या बता रखा है, हमने आपको पहले से बता रखा है, हम वंस अगेन फिर से आपको रिपीट कर रहे हैं। किसी भी क्वेश्चन को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करना हो या इनडायरेक्ट से डायरेक्ट में चेंज करना हो, दोनों में से कोई भी काम करना हो, जब भी कभी उसका narration चेंज करना हो, उसका स्पीच चेंज करना हो, उसका स्टेटमेंट चेंज करना हो, बात समझ में आ रही है, तो सबसे पहले आपको क्या पकड़ना है, रिपोर्टिंग वर्ब। क्या पकड़ना है, रिपोर्टिंग वर्ब, जो हम पहले क्लास से आपको समझाते आ रहे हैं, और जब तक narration हम आपको पढ़ाते रहेंगे तब तक हम आपको यही बात बताते रहेंगे। मैक्सिमम केसेस में आप देखेंगे रिपोर्टिंग वर्ब और जो रिपोर्टेड स्पीच का टेंस है, इन्हीं से आपका आंसर हो जाता है, ठीक है, मैक्सिमम केसेस में। तो केवल इन दो चीज़ों को आप पकड़ना सीख जाएं, केवल इन दो चीज़ों को पकड़ना और ऑप्शन को या ऑप्शन पर इनका यूज़ करना आप सीख जाएं, तो आप 99% केसेस में करेक्ट आंसर मार के निकल जाएंगे, 99% केसेस में। बात समझ में आ रही है? ये इतना इंपॉर्टेंट है। तो आइए इसका फिर से हम लोग यहाँ पे यूज़ करते चले। ये देखिए, ये, ये क्या है, तो ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब। रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस क्या है, पास्ट। क्या है, पास्ट, ठीक है।
अब चलिए अब इसका यूज़ करना हम लोग सीखें। इधर देखिए, इधर कोई है क्या, ये गोज, गोज क्या है, ये है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। वर्ब का फिफ्थ फॉर्म यानी इसका टेंस है प्रेजेंट इंडिफिनिट। तो प्रेजेंट इंडिफिनिट का पास्ट क्या हो जाएगा, पास्ट इंडिफिनिट। प्रेजेंट इंडिफिनिट को कहाँ चेंज करते हैं, पास्ट इंडिफिनिट में चेंज करते हैं। लेकिन जरा इस सेंटेंस को पढ़ के देखिए, the moon goes round the sun, ये यूनिवर्सल ट्रूथ है भाई, यूनिवर्सल ट्रूथ है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए आप, यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो, यदि रिपोर्टिंग वर्ब किसमें हो, पास्ट में हो, यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो लेकिन रिपोर्टेड स्पीच का जो टेंस है, लेकिन रिपोर्टेड स्पीच का जो टेंस है वो यदि यूनिवर्सल ट्रूथ हो, वो यदि यूनिवर्सल ट्रूथ हो। आप याद कीजिए टेंस पढ़ाते समय हमने जब आपको प्रेजेंट इंडिफिनिट पढ़ाया था तो वहाँ पे हमने आपको बताया था कि ऐसी चीज़ें जो सभी जगहों पे प्रेजेंट हो, ऐसी चीज़ें जो सभी जगहों पे प्रेजेंट हो, ऐसी चीज़ें जो टाइम के अकॉर्डिंग कभी चेंज नहीं करती, ठीक है, इन सभी चीज़ों को हम लोग मानते हैं यूनिवर्सल ट्रूथ। इन सभी को क्या मानते हैं, यूनिवर्सल ट्रूथ। जैसे लव इज ब्लाइंड, तो यहाँ पे यदि लिखा हुआ हो लव इज ब्लाइंड तो हम लोग उसको लव वॉज ब्लाइंड नहीं लिख सकते। अर्थ रोटेट्स राउंड या earth moves rotate, sorry earth moves round the sun, तो ये क्या है, ये अरिथमेटिकल सम नहीं है, ये यूनिवर्सल ट्रूथ है। लेकिन हम ये देखा है two plus two is equal to four या two plus two makes four, दोनों ही बातें सही है, ठीक है। तो यहाँ पे the teacher said two plus two makes four, इसमें two plus two makes four वाले पार्ट में कहीं कोई चेंज नहीं होगा, केवल दैट का यूज होता है, ठीक है। बात समझ में आई। <clears throat> तो आइए अब सबसे पहले हम लोग चेक करें। यहाँ देखिए आस्क, यहाँ देखिए रिपोर्टिंग वर्ब क्या हो गया, आस्क। यहाँ देखिए रिपोर्टिंग वर्ब क्या हो गया, आस्क। यहाँ देखिए इन्फॉर्म अबाउट, यहाँ इन्फॉर्मेशन नहीं दिया जा रहा है, तो एक ही आंसर है सेड that. Said that के बाद वाला पार्ट देखिए एज इट इज है, सेम है, हमारा आंसर बना ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। बात समझ में आ रही है? नहीं समझ में आ रही हो तो आइए फिर आपको लेकर चलते हैं बोर्ड की तरफ, और यहाँ पे फिर आपको एक एग्जाम्पल लेके हम आपको समझाने का प्रयास करते हैं। जैसे he said, he said, he said to his friend, he said to his friend, यहाँ पे हम लिखे two and two, two and two, two and two makes, two and two makes four, two and two makes four. अब ये देखिए two and two makes four, दो प्लस दो कितना होता है, चार होता है। बात समझ में आ रही है। तो ये क्या अरिथमेटिकल सम है, इसमें कहीं कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। अब जब इसका डायरेक्ट से इनडायरेक्ट हम लोग बनाते हैं तो हम लोग क्या लिखते हैं, हम लोग लिखते हैं he told, he told his friend, he told his friend that, he told his friend that, that two, that two and two makes four, that two and two makes four, makes four. बात समझ में आ रही है। तो अब आप देखिए ये जो दैट का दैट के बाद वाला ये जो पार्ट है ये ठीक वैसा ही है जैसा कि ऊपर में आर एस में लिखा हुआ था, आर एस मतलब रिपोर्टेड स्पीच में, ठीक है।
ठीक है, बात समझ में आई? तो ऐसा ही होता है। अब यहाँ पे टू प्लस टू मैक्स फोर की जगह हम लिख दें द अर्थ इज राउंड, पृथ्वी कैसी है, गोल है, तो ये भी सेम रहेगा। ठीक है, water boils at hundred degree centigrade, तो वो भी सेम रहेगा। मैन हैज़ टू लेग्स, वो भी सेम रहेगा। मैन इज मॉर्टल, वो भी सेम रहेगा। ठीक है, चलिए तो अब इसके आगे हम चलते हैं फिर से स्लाइड में, और फिर से अब हम लोग यहाँ पे कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। आइए इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कर चुके थे, इसका आंसर क्या था, तो इसका आंसर था हमारा ऑप्शन नंबर ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The principal said I want to meet her parents. ठीक है, अब जरा ध्यान दीजिए यहाँ पे ये क्या है, सेड है, ये क्या है, आई है। ठीक है, ये है फर्स्ट पर्सन, ये चेंज कर जाएगा प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग। ठीक है, प्रिंसिपल का जेंडर हमें पता नहीं है तो इसको हम लोग मान लेते हैं मेल, मेल के लिए यूज़ कर लेंगे ही। ठीक है, और ये हर क्या है, थर्ड पर्सन है, तो इसमें कहीं कोई चेंज नहीं होना। अब ये वांट क्या है, ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, तो इसको कहाँ चेंज कर देंगे वर्ब के सेकंड फॉर्म में, क्योंकि इसका टेंस क्या है, प्रेजेंट इंडिफरेंट, तो प्रेजेंट इंडिफरेंट को कहाँ चेंज करते हैं, पास्ट इंडिफरेंट में। ठीक है, तो वांट का सबसे पहले वांटेड आप चेक कर लीजिए। आज ये ऑप्शन नंबर वन, ये देखिए वांटेड मिला तो ये हो सकता है, ये वांट्स नहीं होगा, ये वांटेड हो सकता है, ये कुड मीट ये नहीं होगा। ठीक है, यानी कि हमारा आंसर क्या हो सकता है, ऑप्शन नंबर ए, ये ऑप्शन नंबर बी तो कैंसिल हो गया, ऑप्शन नंबर डी भी कैंसिल हो गया, ऑप्शन नंबर ए होगा या ऑप्शन नंबर सी होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए में देखिए the principal wanted to meet her parents, इसमें सेड का यूज ही नहीं किया, रिपोर्टिंग वर्ब भी गायब हो गया, इसलिए ये गलत हो गया, आंसर बन गया ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, देखिए कितना आसान है आंसर करना। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चले, Priyanka said to me, Priyanka ने मुझसे कहा, अब ये सेड क्या है, रिपोर्टिंग वर्ब कहाँ है, पास्ट में। ये देखिए डोंट, डोंट का क्या हो जाएगा, डू का डिड हो जाता है। ठीक है, डू का क्या होता है, डिड होता है। तो आ जाइए सिंपली सबसे पहले आप डू का टेंस ही चेक कर लीजिए, डू का डिड ढूंढिए, यहाँ डिड है क्या, नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए कैंसिल। यहाँ डिड है क्या, है, तो मे भी ये हो सकता है। यहाँ देखिए डिड है क्या, हाँ ये हो सकता है, इसमें क्या डज है, तो ये ऑप्शन नंबर डी कैंसिल हो गया। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी और सी इन्हीं दोनों में से कोई एक आंसर होगा। अब देखिए प्रियंका सेड के बाद दैट होना चाहिए था, sorry Priyanka told me that होना चाहिए था। यहाँ देखिए प्रियंका के बाद टोल्ड रिपोर्टिंग वर्ब को ही गायब कर दिया गया, रिपोर्टिंग वर्ब यहाँ पे मिसिंग है, इसलिए ये हमारा आंसर नहीं होगा। अब आंसर होगा हमारा प्रियंका टोल्ड मी दैट, तो एक ही आंसर बचा ऑप्शन नंबर सी। पढ़ने की भी जरूरत नहीं, सीधा आंसर क्लिक कीजिए, आगे बढ़ते रहिए। नेक्स्ट यहाँ देखिए Anjali said I eat two guavas, मैं दो अमरूद खाती हूँ। ठीक है, जाम खाती हूँ। ठीक है, चलिए तो इसको जरा हम लोग सीखें। यहाँ पे ये, ये क्या है, ये रिपोर्टिंग वो पास्ट में, तो ये इट का क्या बन जाएगा, ये इट क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, इसको कहाँ चेंज करेंगे, सेकंड फॉर्म में चेंज करेंगे। प्रेजेंट इंडिफरेंट को पास्ट इंडिफरेंट में, ये बात समझ में आ रही होगी। तो सबसे पहले एट आप ढूंढिए, ये एट है क्या, नहीं है तो कैंसिल। ये एट है क्या, नहीं है, कैंसिल। ये देखिए एट है, ये है, यहाँ एट है क्या, नहीं है, ये भी कैंसिल। एक ही ऑप्शन आंसर नंबर सी। ठीक है, बात समझ में आ रही है। यहाँ तक हम लोग जो क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, यहाँ तक के क्वेश्चन को सॉल्व करते समय या अभी तक में हमने आपको जो बताया वो एज इट इज चीज़ें हो रही है।
ठीक है, आगे भी होती ही रहेंगी। ठीक है, तो हम फिर से आपको रिपीट करते चलें कि narration के क्वेश्चन को सॉल्व करते समय ये जो ऑब्जेक्टिव पैटर्न के क्वेश्चन अपने SSC एग्जाम में हम सबों को देखने को मिलते हैं, इसको सॉल्व करते समय आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बड़ा सिंपल होता है। क्या सिंपल है भाई? तो सिंपली आप इसका रिपोर्टिंग वर्ब को पकड़िए, फिर डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जाइए, उसके पर्सन को चेक कीजिए, उसके टेंस को चेक कीजिए। तो मैक्सिमम टाइम आपको टेंस से ही आंसर मिल जाता है। ठीक है, टेंस में यदि पकड़ में नहीं आए, दो तीन ऑप्शन के टेंस यदि सेम हो जाए, ठीक है, तो आप पर्सन को चेक कर लीजिए। पर्सन भी यदि सेम हो जाए तो आप अदर वर्ड्स पे जाइए। ठीक है, जैसे दिस का दैट बनता है, हियर का देर बनता है, आप उस वाले सेक्शन को चेक कर लीजिए, आपके आंसर यहीं से निकल जाएंगे। ठीक है, चलिए तो आगे बढ़ते हैं और इस सेकंड वाले क्वेश्चन से फिर हम लोग यहाँ पे सॉल्व करना शुरू करते हैं। ये देखिए इसमें क्या लगा हुआ है, यहाँ पे लगा हुआ है that, that लगा हुआ है, मतलब सॉरी that लगा हुआ है इनडायरेक्ट वाले में। यहाँ पे देखिए रिपोर्टिंग वर्ब क्या है, सेड है। ठीक है, ये लाइक, लाइक क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, यानी कि ये प्रेजेंट इंडिफरेंट है। कहाँ चेंज करेंगे, पास्ट इंडिफरेंट में, we to में चेक करेंगे। तो सबसे पहले लाइक्ड ही चेक कर लीजिए। अब आ जाइए यहाँ देखिए लाइक्ड हो सकता है, यहाँ देखिए लाइक्ड हो सकता है, यहाँ देखिए लाइक्ड है, नहीं है, कैंसिल हो गया। ऑप्शन नंबर डी में देखिए लाइक्ड है, है तो मे भी ये हो सकता है, मतलब option number B A, option number C हमारा कैंसिल हो गया। अब जरा चेक कीजिए रिपोर्टिंग वर्ब, तो यहाँ क्या होना चाहिए था, she told me, she told me, देखिए ऑप्शन नंबर बी में है क्या, नहीं है, कैंसिल हो गया। यहाँ देखिए she told me option number D में है क्या, नहीं है, ये भी कैंसिल हो गया। एक ही ऑप्शन बचा, जो बचा वो अपना आंसर है। ठीक है, देखिए कितना सिंपल है। इसी तरीके से आप एकदम आसान तरीके से narration के सारे क्वेश्चन को एकदम हंसते खेलते मस्ती मजाक में एकदम बना सकते हैं। तो ये सारे क्वेश्चन काफ़ी इजी दिख रहे हैं, इससे बाहर निकलते हैं हम लोग। ये सारे क्वेश्चन भी हम लोगों को ईजी ही दिख रहे हैं। तो इस क्वेश्चन को जरा हम लोग बनाने का यहाँ प्रयास करते हैं, क्योंकि यहाँ पे रिपोर्टिंग वर्ब कहाँ लिखा हुआ है, रिपोर्टेड स्पीच के बाद में लिखा हुआ है। ये देखिए ये क्या है, तो ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब। रिपोर्टिंग वर्ब कौन से टेंस में है, ये पास्ट में। तो ये क्या लिखा हुआ है, नो लिखा हुआ है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, अर्थात इसका टेंस क्या है, प्रेजेंट इंडिफरेंट। तो कहाँ बदलेंगे हम लोग, इसको बदलेंगे हम लोग पास्ट इंडिफरेंट। पास्ट इंडिफरेंट का मतलब क्या है, इसका सेकंड फॉर्म, इसका सेकंड फॉर्म। तो नो का सेकंड फॉर्म क्या होता है, न्यू होता है। नो का सेकंड फॉर्म क्या होता है, न्यू होता है। आज ये जरा ऑप्शन हम लोग चेक कर ले, नो का न्यू हम लोगों को कहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे नो का न्यू है क्या, नहीं है, कैंसिल। नो का न्यू है क्या, नहीं है, कैंसिल। नो का न्यू है क्या, यहाँ पे है और यहाँ पे है। अर्थात हमारा आंसर या तो ऑप्शन नंबर ए बनेगा या तो ऑप्शन नंबर डी बनेगा। अब आ जाइए यहाँ पे चेक कीजिए, मनीषा सेड, ठीक है, तो मनीषा सेड that होना चाहिए, मनीषा सेड that होना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी में देखिए क्या लिखा हुआ है, सेज, तो ये ऑप्शन नंबर डी कैंसिल हो गया। बी और सी पहले से कैंसिल था, एक ही आंसर बचा हमारा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, कितना मज़ा आ रहा है और कितने मज़े के साथ हम लोग इसको बना पा रहे हैं।
चलते हैं अब इससे बाहर कुछ और नए क्वेश्चन की तरफ। हाँ, ये थोड़ा सा क्वेश्चन बड़ा टाइप का दिखा पहली बार, तो आइए अब इस क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करना शुरू करें। इस सेंटेंस में देखिए आपको क्या देखने को मिल रहा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम लोगों को क्या क्या देखने को मिल रहा है। तो ये रिपोर्टिंग वर्ब है, है, इसका टेंस क्या है, पास्ट है, ठीक है। अब ये देखिए इसका टेंस क्या है भाई, तो इसका टेंस क्या है, तो ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, अर्थात इसका टेंस है प्रेजेंट इंडेफिनिट। अब देखिए यहाँ पर डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर दो सेंटेंस हम लोगों को देखने को मिल रहा है। पहला सेंटेंस है I never tell my students what to draw, और दूसरा क्या है I tell them to imagine. ये भी क्या है, इसका भी टेंस क्या है, इसका भी है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, अर्थात प्रेजेंट इंडेफिनिट है। तो डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर अर्थात रिपोर्टेड स्पीच में यहाँ पे दो सेंटेंस है और दोनों ही सेंटेंस का क्या है, टेंस है प्रेजेंट इंडेफिनिट। तो दोनों ही सेंटेंस को हम लोग किसमें कन्वर्ट करेंगे, पास्ट इंडेफिनिट में कन्वर्ट करेंगे। चलिए तो अब फटाफट हम लोग आंसर ढूंढना शुरू करें। सीधा चलते हम लोग दैट के बाद। तो दैट के बाद देखिए टोल्ड हम ढूंढना शुरू करें। दैट के बाद टोल्ड है क्या, नहीं है। दैट के बाद टोल्ड है, है। दूसरे में टोल्ड चेक करें, ये भी है। नेक्स्ट मतलब दोनों ही सेंटेंस का टोल्ड होगा, तो दोनों ही सेंटेंस का हम लोग टोल्ड चेक करें। यहाँ देखिए पहला ही टेल है, गलत हो गया। इसमें देखें नीचे वाले में ये टोल्ड है और दूसरा टोल्ड है क्या, ये देखिए दूसरा टोल्ड नहीं है, तो option number D cancel, option number C पहले से कैंसिल था, ऑप्शन नंबर बी हो सकता था, ऑप्शन नंबर ए पहले से कैंसिल है। एक ही ऑप्शन है जिसमें पॉसिबिलिटी है, ये, ये हो गया सीधा हमारा आंसर। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इस बड़े से सेंटेंस का हम लोग कितने आसान तरीके से आंसर कर पा रहे हैं। कुछ भी दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। रिपोर्टिंग वर्ब हम लोग पकड़े और उसके बाद हम लोगों ने रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेक किया और सिंपली उसका कन्वर्जन हम लोगों ने कर दिया। कन्वर्जन के अकॉर्डिंग हम लोग ऑप्शन को चेक कर लिए और ऑप्शन जिसमें मैच किया वो हुआ हमारा आंसर, जो मैच नहीं किया उसको हम लोग रिजेक्ट कर देते हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है। उसका एलिमिनेशन हम लोग करेंगे, उसको स्किप करेंगे हम लोग। अब आइए यहाँ पे फिर से देखिए, थोड़ा सा बड़ा सा सेंटेंस आपको दिखाई दे रहा है, फिर भी डरने की बात नहीं है। देखिए अक्सर क्या होता है कि एग्ज़ाम में बच्चों को, विशेष रूप से ऐसे बच्चे जिनकी इंग्लिश वीक होती है, ठीक है, तो उनके मन में एक फियर होता है, छोटा-छोटा सेंटेंस मिले तो हम पढ़ के उसको हिंदी में ट्रांसलेट करके समझेंगे। जबकि हम बार-बार लगभग अपने हर क्लास में बताते आ रहे हैं, टाइम टू टाइम थोड़े क्लासेस के बाद फिर से हम उसको रिपीट करते रहते हैं कि आपको क्वेश्चन पढ़ने की और पढ़ के उसको हिंदी में समझने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। जहाँ पे हिंदी में समझने की ज़रूरत होगी वहाँ पे हम आपको बताएंगे कि ग्रामर के इस सेक्शन में, क्लोज टेस्ट के इस सेक्शन में, रीअरेंजमेंट के इस सेक्शन में, यहाँ पे आपको हिंदी ट्रांसलेशन करके देखना पड़ेगा। ठीक है, मैक्सिमम टाइम आपको ये सब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, आगे आप देखेंगे क्लोज टेस्ट हम आपको पढ़ाएंगे, ठीक है, रीअरेंजमेंट हम आपको पढ़ाएंगे, वहाँ पे भी आप देखेंगे कितने मस्ती मजाक में कितने आसान तरीके से हम लोग उसको डील करेंगे। ठीक है, चलिए तो अब इधर चलते हैं हम लोग।
यहाँ पे भी हम लोगों को क्या करना है, तो क्वेश्चन बड़ा हो कितना भी बड़ा हो, चार लाइन का सेंटेंस आपको दे दिया जाए, आपको देख के बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं। ये डबल इन्वर्टेड कॉमा देखिए फिर से यहाँ पे मिसिंग है, ठीक है, वी से शुरू हो रहा है और पेमेंट्स के बाद ये खत्म होगा, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले ये क्या है, तो ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस क्या है, पास्ट है, ठीक है। अब चलिए रिपोर्टेड स्पीच में ये क्या है, वांट, वांट क्या है, ये है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, अर्थात इसका टेंस क्या है, प्रेजेंट इंडिफरेंट, तो हम इसको किस में कन्वर्ट कर देंगे, पास्ट इंडिफरेंट में। और देखिए बिफोर के बाद फिर यहाँ पे दूसरा सेंटेंस है मेक, मेक क्या है, ये भी है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, अर्थात यहाँ पे जो दूसरा सेंटेंस है, दो सेंटेंस गिवन है आरएस में, अर्थात रिपोर्टेड स्पीच में डबल इन्वर्टेड कॉमा में हमें दो सेंटेंस गिवन है और दोनों सेंटेंस को इस कंजक्शन बिफोर का यूज करके जोड़ दिया गया है, ठीक है। अब आप कंजक्शन मत पूछने लगना भाई, कंजक्शन हम पहले ही आपको पढ़ा चुके हैं, ठीक है। कंजक्शन में जिसको प्रॉब्लम हो तो कंजक्शन के टॉपिक को जाके आप प्लीज़ देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे आ रहे हैं, यहाँ पे हम लोग देख रहे थे तो दो सेंटेंस है और दोनों ही सेंटेंस का टेंस क्या है, तो दोनों का टेंस है प्रेजेंट एंड डिफरेंट, तो दोनों को किसमें कन्वर्ट कर देंगे, पास्ट एंड डिफरेंट में, तो यहाँ वांटेड होगा और यहाँ मेड होगा। चलिए सीधा हम लोग वांटेड और मेड पे चलते हैं। यहाँ देखिए वांटेड है क्या, नहीं तो कैंसिल हो गया, ऑप्शन नंबर ए कैंसिल। यहाँ देखिए वांटेड है क्या है, मेड देखिए आगे है क्या है, तो मे बी ये आंसर हो सकता है। आगे देखें वांटेड और मेड, ये वांटेड है नहीं है तो ऑप्शन नंबर सी कैंसिल। ये देखिए वांटेड मिला, मिला, मेड मिला क्या, नहीं मिला, ये नहीं मिला, तो ये भी कैंसिल। एक ही ऑप्शन है जिसमें दोनों का टेंस अप्रोप्रिएट है। आंसर क्या बन गया, आंसर बन गया ऑप्शन नंबर बी। तो अब आप जरा देखिए ऐसे बड़े बड़े जो सेंटेंसेस गिवन होते हैं, हम पूरा सेंटेंस पढ़ भी नहीं रहे, बिना सेंटेंस पढ़े हम फटाफट आंसर कर पाते हैं। तो ये है मज़ा किसका, narration का। किसका मज़ा ये, narration का। लेकिन ये कब होगा, जैसे हमने आपको बताया, जितना हमने आपको बताया उतना यूज़ करेंगे तभी ये संभव है, अदरवाइज आप इसमें फंसे रह जाएंगे। आप सेंटेंस को पढ़ते रहिए, ढूंढते रहिए कहाँ क्या हो रहा है, कहाँ क्या करना है, किसको किस में कन्वर्ट करना है, किसको किस में कन्वर्ट नहीं करना है, ठीक है। आइए एक और क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग देखने का प्रयास करते हैं। इस क्वेश्चन में भी देखिए, ये भी क्वेश्चन थोड़ा सा, थोड़ा सा स्लाइट ठीक ठाक है, एवरेज लेवल का है। अभी रिसेंट ईयर में 2019-20 में जब से टीसीएस आपका एसएससी का एग्जाम कंडक्ट करना शुरू कर दिया, टीसीएस आपका वेंडर हो गया, सीफी को रिप्लेस कर दिया उसने, तब से इसी पैटर्न के क्वेश्चन, ये पैटर्न या इसके पहले ये जो दो क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किए, इसी पैटर्न के या इसी लेंथ के क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। अब बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन आपके एग्जाम में दिखाई नहीं पड़ रहे हैं। तो अब आइए इस बड़े से क्वेश्चन में भी हम लोगों को क्या करना है, सबसे पहले रिपोर्टिंग वर्ब हम लोगों ने पकड़ लिया। अब देखिए यहाँ पे क्या लगा हुआ है, दैट लगा हुआ है, दैट लगा हुआ है, अर्थात ये इनडायरेक्ट में है, तो हमें किस में कन्वर्ट करना होगा, डायरेक्ट में कन्वर्ट करना होगा। यहाँ पे देखिए क्या लगा हुआ है, सेट लगा हुआ है, ठीक है, अर्थात ये पास्ट में है। अब देखिए ये क्या लगा हुआ है, मेड लगा हुआ है, मतलब ये क्या है, ये वर्ब का सेकंड फॉर्म, अर्थात जब इसको हम लोग डायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो ये प्रेजेंट एंड डिफरेंट में होना चाहिए।
प्रेजेंट इंडिफरेंट में होना चाहिए, मतलब इसको हम लोग कन्वर्ट करेंगे वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में, ठीक है। तो सब्जेक्ट जो भी रहेगा उसके अकॉर्डिंग ये चेंज करेगा, ठीक है। सब्जेक्ट जो भी रहेगा उसके अकॉर्डिंग ये चेंज करेगा, अर्थात मेक होगा या मेक्स होगा। तो आ जाइए सबसे पहले हम लोग मेक और मेक्स को ढूंढना शुरू करें। सबसे पहले ये देखिए ऑप्शन नंबर सी मेड लिखा हुआ, ये कैंसिल, ठीक है। अब यहाँ देखिए ये मेक लिखा हुआ है, मे भी ये हो सकता है। ये देखिए will make लिखा हुआ है, ये भी नहीं होगा, ये भी कैंसिल हो गया, ठीक है। ये मेक्स, तो या तो ऑप्शन नंबर ए होगा या तो ऑप्शन नंबर डी होगा, ठीक है। अब आ जाइए हम लोग चेक कर लें इनको। Explaining her work she said, यहाँ देखिए डबल इन्वर्टेड कॉमा के पहले का ये जो पार्ट है ये दोनों में बिल्कुल सेम है। अब यहाँ पे आई का यूज़ कर लिया गया, I make films, I make films for posterity to remember, ठीक है। पोस्टेरिटी क्या होता है भाई, तो आने वाली generation, next coming generation, future के बच्चे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या हो सकता है, ये सी सेड है, यदि यहाँ पे सी लेंगे हम लोग तो इसका पर्सन चेंज नहीं करेगा, ये थर्ड पर्सन। यदि हम लोग आई लेंगे तो इसका पर्सन चेंज करेगा, आई फर्स्ट पर्सन चेंज करता है रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। तो हमारा प्रेफरेबल आंसर क्या बनना चाहिए, हमारा प्रेफरेबल आंसर बनना चाहिए ऑप्शन नंबर डी। क्या बनना चाहिए, ऑप्शन नंबर डी बनना चाहिए। देखिए अब आप में से कुछ बच्चों का एक कंफ्यूजन हो सकता है कि सर यदि यहाँ पे सी है हम इसको चेंज नहीं करेंगे, छोड़ देंगे तो भी ये सही होता, बिल्कुल सही है। लेकिन हम लोग ध्यान रखें कि हम लोग प्रेफर करेंगे फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन, किसको, फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन। यदि ये नहीं हो तो हम लोग प्रेफर करते हैं थर्ड पर्सन को, ठीक है। तो सबसे पहले चेंज को हम लोग प्रेफरेंस देते हैं। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा option number D. Option number A यहाँ पे सी होने के कारण हम लोग इसको स्किप कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट अगला question, run away children said to said their uncle. अब ये देखिए ये क्वेश्चन भी आपके CHSL 2019 में पूछा गया है, ठीक है। अब ये देखिए ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस क्या है, पास्ट, तो ये क्या है, रन। ये देखिए रन अवे, तो रन क्या है, ये वर्ब है, ठीक है। ये क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है। तो रन का सेकंड फॉर्म क्या होगा भाई, ये चूंकि प्रेजेंट इंडिफरेंट में है, कन्वर्ट करना होगा पास्ट इंडिफरेंट में, रन रैन रन। तो आ जाइए सबसे पहले हम लोग रैन का यूज करें। देखिए क्या यूज करें, रैन का यूज करें। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, रन अवे, रन अवे, यहाँ पे टू रन अवे, यहाँ to run, to run away, ठीक है। अब सबसे पहले देखिए अब ये टू रन अवे से कंफर्म नहीं हो पा रहा है। अब इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले ये सेड देयर अंकल सेड, उन लोगों के अंकल ने कहा रन अवे चिल्ड्रन, मतलब बच्चे भाग जाओ यहाँ से, ठीक है, भागो भाग जाओ, ये ऑर्डर दे रहा है, ठीक है, एक प्रकार से यह सजेशन दे रहा है। तो ऑर्डर या सजेशन के लिए हम लोग रिपोर्टिंग वर्ब आस्क में इसको चेंज नहीं करते, आस्क का यूज करते क्वेश्चन पूछने के लिए। कैंसल, वांटेड देम, मेरे अंकल चाहते थे उन लोगों से कि जो बच्चे हैं वो भाग जाएं, ठीक है।
तो यहाँ पे देखिए चिल्ड्रन का यूज भी नहीं किया गया, तो ये हमारा प्रेफरेबल आंसर नहीं बनेगा। यहाँ देखिए their uncle told the children, uncle ने बच्चों से कहा। अब ये देखिए टोल्ड लगा हुआ है, टोल्ड के साथ यहाँ क्या लगा हुआ है, टू, तो टोल्ड के साथ टू का यूज़ नहीं करते इसलिए ऑप्शन कैंसिल। अब ये भी कैंसिल, एक ही ऑप्शन बचा हमारा ऑप्शन नंबर बी। क्या बनना, option number B, option number B. तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे से को टेल में कन्वर्ट नहीं किया, बल्कि से को किसमें कन्वर्ट कर दिया, वॉन्ट में कन्वर्ट कर दिया। तो अब हम लोगों को यहाँ से एक नई चीज़ सीखने को मिलती है। नई चीज़ सीखने को क्या मिलती है कि अभी तक हम लोगों ने सीखा था कि जो रिपोर्टिंग वर्ब था इसको जनरली हम लोग टेल में कन्वर्ट करते थे। किसमें, टेल में कन्वर्ट करते थे। आगे चल के आप देखेंगे कि इस रिपोर्टिंग वर्ब से को टेल में कभी कन्वर्ट करते हैं, कभी कन्वर्ट नहीं करते हैं। ये हम लोगों ने सीखा जब रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट गिवन हो, सॉरी जब रिपोर्टिंग वर्ब का अपना ऑब्जेक्ट गिवन नहीं हो तो कभी उसको टेल में कन्वर्ट करते हैं और कभी उसको टेल में कन्वर्ट नहीं करते हैं। अब आगे चल के हम लोग सीखेंगे कि इस रिपोर्टिंग वर्ब को हम लोग टेल में कन्वर्ट तो करते ही थे, अब इसको अलग-अलग प्रकार के शब्दों में हम लोग कन्वर्ट करेंगे। अलग-अलग प्रकार के शब्दों में हम लोग कन्वर्ट करेंगे। जैसे कभी यहाँ पे प्रपोज्ड रिपोर्टिंग वर्ब से को कभी हम लोग प्रपोज में कन्वर्ट करेंगे, कभी इन्फॉर्म में, कभी वार्न में, कभी वांटेड, कभी वांट में, कभी वांटेड टू नो में। इस प्रकार के किसी भी अप्रोप्रिएट वर्ड में हम लोग इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। ये कैसे तय होगा, अब आपके मन में ये कंफ्यूजन क्रिएट होगा, सर ये हम कैसे जाने कि हमें कब रिपोर्टिंग वर्ब से को किसमें कन्वर्ट करना है। ये डिपेंड करेगा ये जो आपका क्वेश्चन गिवन होता है इसका जो सेंस होगा उसके आधार पे। जैसे इस क्वेश्चन में देखिए, देयर अंकल सेड, बच्चों के अंकल ने कहा, उन लोगों के अंकल ने कहा बच्चों भाग जाओ। मतलब अंकल ये चाहते थे कि बच्चे भाग जाएं, क्योंकि बच्चों को ऑर्डर नहीं दिया जाता, ऑर्डर उसको दिया जाएगा जो पर्सन सेंसिबल हो, जो पर्सन कैसा हो, सेंसिबल हो, जो चीज़ों को समझता हो, ठीक है। जो छोटे बच्चे होते हैं इनोसेंट होते हैं, प्लेफुलनेस उनमें पाया जाता है, मतलब वो बच्चे शरारती होते हैं। अब बच्चे जब शरारती होते हैं तो हम लोग चाहते हैं कि बच्चे शरारत नहीं करें। अगर कहीं कर रहा हो तो हम लोग क्या करते हैं, बच्चों को भगा देते हैं, ठीक है। बात समझ में आ रही है, न कि उनको ऑर्डर देते हैं। क्लियर है? तो इस प्रकार से यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर क्या बना हमारा, वॉन्ट बना। और कई बार तो आपको इसको जानने समझने की भी ज़रूरत नहीं होती, आपके जो ऑप्शन गिवन होते हैं सिंपली आप इस क्वेश्चन को ऐसे एलिमिनेट कर दीजिए। जैसे अभी आपने देखा कि हमने आपके सामने इस रिपोर्टिंग वर्ब से को कैसे एलिमिनेट किया, तो यहाँ से लिखा हुआ था ये पहले गलत हो गया, यहाँ टोल्ड लिखा हुआ ये हो सकता था, लेकिन टोल्ड के साथ क्या लिखा हुआ टू, तो टोल्ड के साथ हम लोग टू का यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है, इसलिए टोल्ड के साथ हम लोग टू का यूज़ नहीं करते, इसलिए ऑप्शन नंबर सी कैंसिल हो गया। यहाँ पे देखिए आस्क, आस्क का यूज़ करते हैं हम लोग क्वेश्चन पूछने के लिए, रिक्वेस्ट करने के लिए, क्वेश्चन पूछने के लिए या रिक्वेस्ट करने के लिए, जो आगे चल के हम लोग इंटरोगेटिव टाइप के सेंटेंस में यूज़ करेंगे, इंटरोगेटिव सेंटेंस में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो वहाँ पे इसका यूज़ करते हैं और वैसा यहाँ पे सेंस नहीं है इसलिए इसका यूज़ हम लोग यहाँ पे नहीं करेंगे। बात समझ में आ रही है? चलिए तो अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं।
और इसका आंसर कंफर्म हमारा क्या बना, तो आंसर बना हमारा ऑप्शन नंबर बी। तो अब इसके आगे हम लोग चलते हैं, देखते हैं कैसे क्वेश्चन है हम लोगों के पास। यहाँ पे देखिए फिर आपको कुछ एकदम आसान से क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं। जैसे यहाँ पे आइए देख लें हम लोग कुछ क्वेश्चन को। यहाँ पे रिपोर्टिंग वर्ब क्या है, सेड, ये क्या है, I am, I am going, तो गो का गो ही रहेगा। इस इज एम आर को हम लोग किसमें कन्वर्ट करते हैं, वॉज वर में कन्वर्ट करते हैं। ये आई किसके अकॉर्डिंग, इसके अकॉर्डिंग, तो आई के जगह क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा। ही के साथ क्या यूज़ करेंगे, वॉज। तो आप सीधा देख लीजिए ही वॉज कहीं पे लिखा हुआ है, यहाँ पे ही वॉज लिखा हुआ है। यहाँ देखिए ही वॉज है क्या, नहीं है। यहाँ ही वॉज है क्या, नहीं है। यहाँ देखिए ही वॉज है क्या, नहीं है। एक ही ऑप्शन है जिसमें ही वॉज लिखा हुआ है, तो हमारा आंसर क्या बन गया, हमारा आंसर बन गया ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चले। Sneha said I am buying. अब ये देखिए I am buying, I am buying, ये रिपोर्टिंग वर्ब है, ये कहाँ है, पास्ट में, और इसका टेंस क्या है, तो इसका टेंस आपको यदि पता नहीं भी चले तो भी आपका काम चल जाएगा। कैसे काम चलेगा भाई, देखिए कैसे काम चलेगा। तो ये था हमारा रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में, ये इज एम आर है। सबसे पहले आई को चेंज कर देंगे स्नेहा के अकॉर्डिंग, आई का हो जाएगा सी, और इसके साथ क्या हो जाएगा, ये सी के साथ यूज़ करेंगे वॉज। तो चलिए सिंपली आप यूज़ कर लीजिए सी वॉज। यहाँ देखिए सी वॉज है क्या, नहीं, तो कैंसिल। सी वॉज है क्या, है, तो ये हो सकता है, ये है क्या, सी इज लिखा हुआ है, ये भी कैंसिल। यहाँ देखिए सी वॉज लिखा हुआ है, ये है, तो हमारा आंसर क्या बनेगा, या तो आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी, या तो आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी। अब आ जाइए जरा रिपोर्टिंग वर्ब चेक कर लें। रिपोर्टिंग वर्ब क्या क्या था यहाँ पे, सेड पास था। इसका बी में देखिए रिपोर्टिंग वर्ब किसमें लिखा है, प्रेजेंट में, तो ये कैंसिल हो गया, एक ही ऑप्शन बचा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तो बार बार अभी तक आज के इस क्लास में हम लोगों ने जहाँ तक सॉल्व किया, जहाँ तक हम लोगों ने चीज़ों को पढ़ा समझा, यहाँ तक हम लोगों का निष्कर्ष यही निकलता है कि रिपोर्टिंग वर्ब को आप पकड़ लीजिए, उसके बाद रिपोर्टेड स्पीच में जाइए, पर्सन पकड़िए, उसके टेंस को पकड़िए, इन तीन चीज़ों के आधार पे मैक्सिमम केसेस में हमारे आंसर निकल जाते हैं। ठीक है, तो आज के इस क्लास को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं, यहीं पे कंक्लूड करते हैं। इसके आगे की चीज़ों को हम लोग फिर सीखेंगे नेक्स्ट क्लास में। अभी ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको हम लोगों को सीखना बाकी है, तो बाकी उन सभी चीज़ों को हम लोग जानेंगे, सीखेंगे, समझेंगे और उन सब पे बेस्ड हम लोग ढेर सारे क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे। कहाँ पे, तो इसको कंटिन्यू करेंगे हम लोग narration के थर्ड क्लास से। ठीक है, तो narration Part-02 को यहीं पे हम लोग कंक्लूड करते हैं। ठीक है, मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में, तब तक के लिए आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।